Hi guys, welcome back to Fact Tech fourteen. Subscribe कर दीजिए चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितनी Fact Tech fourteen के नोटिफिकेशन या अपडेट्स है वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Havells hair dryer की और जो मॉडल नंबर है वो है H D double two double two. अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो प्रोडक्ट का इमेज दिया गया है बिल्कुल इसी तरह का प्रोडक्ट हमें इसके अंदर मिलता है। इसे खोलने से पहले इसके पैकेजिंग को हम देख लेते हैं। बिल्कुल नॉर्मल सा कार्डबोर्ड पैकेजिंग आपको मिलता है। इसमें आपको दो साल का गारंटी मिलता है और आपको home service within twenty four hours यानी दो दिन के अंदर इसका होम सर्विस आपको मिल जाएगा। कुछ भी प्रॉब्लम होता है इसके हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए and within twenty four hours वो लोग आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व करके जाएंगे। अब इसे खोलने से पहले इसके जो थोड़े बहुत फीचर्स है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले इसमें आपको एक फोल्डेबल हैंडल मिलता है, यानी इसका जो हैंडल है जिसे आप पकड़ोगे वो फोल्ड फोल्डेबल रहेगा। इसका मतलब ये आपको एक पोर्टेबल हेयर ड्रायर है। दूसरा, इसमें ड्राइंग सेटिंग्स आपको मिल जाता है। तीसरा, इसमें Honeycomb Inlet मिलता है, यानी पीछे से जो हवा इसका अंदर खींचेगा वो हनीकॉम्ब डिज़ाइन का है, इसलिए ज़्यादा हवा ये अपने अंदर ले सकता है और इसका आउटलेट बहुत ही अच्छा रहेगा। चौथा है Hanging loop, यानी इसके नीचे आपको एक छोटा सा Hanging loop मिल जाता है। आप इसे यूज़ करने के बाद नीचे रखने के बदले एक ठो नेल या फिर कहीं पर भी इस तरह से लटका सकते हो। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं और इसके अंदर हमें जो चीज़ मिलता है वो हम देख लेते हैं। गाइज चलिए अब हम इसे ओपन करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो गाइज, ये है हमारा Havells H D double two double two hair dryer. बहुत ही सुंदर है और इसका जो कलर आप देख रहे हो ये लाइट स्काई कलर का मुझे मिला है। अब इसके डिफरेंट कलर्स आपको मिल जाएंगे, आपको जो पसंद है आप अपने हिसाब से खरीद सकते हो। इसमें इसका जो वायर है और इसका जो हेयर ड्रायर है वो दिया गया है। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर एक और चीज़ लिखा हुआ था इसमें, देखिए गाइस, यहाँ पर आपको one point four metre power cord मिल जाता है, यानी ये जो पावर कॉर्ड का लंबाई है वो approximately one point four metre है, यानी अप्रॉक्सीमेटली फोर पॉइंट फाइव फीट के आसपास रहेगा। और इसमें आपको थ्री स्पीड या टेम्परेचर सेटिंग्स मिल जाता है, हॉट, वार्म एंड कोल्ड। तो आप अपने हिसाब से कहीं पर भी इसे सेट करके यूज़ कर सकते हो अपने बालों में। तो जैसा आप देख सकते हो गाइज, ये है हमारा Havells hair dryer. इसमें आपको फोल्डेबल हैंडल मिलता है, तो आप सिंपली इसे इस तरह से ओपन कर सकते हो एंड देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और एक चीज़ बता दूं, बहुत ही लाइट वेट हेयर ड्रायर है, जैसा आप देख सकते हो। इसे अगर हम फोल्ड कर देते हैं तो ये तो मेरे हाथों में ही समा जाता है, यानी पोर्टेबल भी है। तो चलिए अब हम इसे ऑन करते हैं और यहाँ पर इसके तीन सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं। मैं कोशिश करता हूँ पास से दिखा पाऊँ, एक मिनट गाइस।
यहाँ पे पहले ऑफ, फिर कोल्ड, फिर वार्म, फिर हॉट। तो आप एयर का जो टेम्परेचर है वो इस बटन से कंट्रोल कर सकते हो। तो थ्री स्पीड या फिर थ्री टेम्परेचर सेटिंग्स आपको इसमें मिल जाते हैं। तो चलिए अब हम इसे ऑन करके देख लेते हैं। गाइस, ये है Havells H D double two double two hair dryer. यहाँ पर देखिए, ये पहले अभी ऑफ में है, मैं कोशिश करता हूँ पास से दिखा पाऊँ, ये ज़ीरो में है। तो जैसे ही मैं इसे ऊपर करूँगा कोल्ड में, तो यहाँ पर जो कोल्ड एयर है वो निकलेगा। उसके बाद अगर मैं ऊपर करता हूँ तो वार्म एयर निकलेगा। उसके बाद अगर मैं ऊपर करता हूँ तो हॉट एयर निकलेगा। अब देखिए, मैं फिर से इसे ऑन करता हूँ और जैसा आप देख सकते हो इसका जो मोटर है काफ़ी पावरफुल मोटर आपको मिल जाता है, इसलिए आप देख सकते हो कितनी आसानी से ये हेयर को ड्राई कर सकता है। सिंपली इसे ऊपर कीजिए वार्म हेयर के लिए और फिर ऊपर कीजिए इसे हॉट एयर के लिए। तो आपको जैसा भी पसंद है आप उस हिसाब से टेम्परेचर सेट करके इसे यूज़ कर सकते हो। बहुत ही हल्का है, लाइट वेट है और यहाँ पर आप देख सकते हो जो हनीकॉम्ब डिज़ाइन है वो आपको मिल जाता है। यहीं से एयर अंदर जाता है और यहाँ सामने से जो एयर है वो बाहर निकलता है। तो गाइस, इसका जो परचेज लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर उसे एक बार ज़रूर देख लीजिए। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये आपके लोकल मार्केट्स में भी अवेलेबल है, इसलिए आप जाके प्राइस कंपेयर कर लीजिए ऑनलाइन और ऑफलाइन में, जहां पर भी आपको ये कम में मिले वहीं से आप इसे ले सकते हो। इसके डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशंस आपको मिल जाएंगे। तो जैसे मुझे यहाँ पर लाइट स्काई का मिला है, वैसे वाइट कलर का भी आता है और डिफरेंट कलर्स के हैं, तो आपको जो पसंद है आप उस तरह का ले सकते हो। यहाँ पर आपको सामने की तरफ एक ट्रांसपेरेंट सा नोजल मिलता है और ये आपका कंप्लीटली प्लास्टिक से बना हुआ है और बहुत ही लाइट वेट प्रोडक्ट है ये। तो जैसा आप देख सकते हो, अगर मैं इसे साइड में रखूँ तो बस मेरा हथेली तक का ही इसका टोटल लेंथ है, तो आप इसे कहीं भी इजीली कैरी कर सकते हो। तो गाइज़, ये है Havells H D double two double two hair dryer. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को Like, Share और Subscribe ज़रूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोज़ के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.